आज की वीडियो उन लोगों के लिए है जिनका पेट कम नहीं होता इस्पेशल वो अपने बैली को कम करना चाते हैं अपने बैली फैट को घटाना चाते हैं जो लोग पतले हैं वो भी या पिर मोटे लोग सिर्फ हो सिर्फ अपने पेट को घटाना चाते हैं कुछ लोग पतले होने के बावजूद भी, अपने पेट को नहीं गड़ा पाते हैं. और कुछ लोगों का यह कहना है कि हमने बहुत सारे एक्सरसाइज करी हमारी पूरी बोडी का वेट तो चला गया लेकिन पेट हमारा जैसे पहले था वैसा का वैसा ही रहे गया ऐसा क्यों है? तो थ्री टिप्स पताऊंगी सबसे पहले तो में कि क्या आपको अपने जो डेली रूटीन होता है उसमें अपनाना चाहिए ताकि आपका जो बैली है वो जल्दी से जल्दी कम हो सके और उसके साथ ही तीन स्टेप बताने वाली हूँ या एक्सरसाइज आप कह सकते हैं जो लोगों का पेट नहीं घट रहा पतले होने के बाव जो पेट बढ़ा है तो क्या उनको करना चाहिए कौन सी एक्सरसाइज करनी चाहिए जिससे वो जल्दी से जल्दी अपना पेट बढ़ा से के तो सबसे पहले तो तीन टिप्स आपको बताने वाली हूँ जो तीसरी है ही अगर आप exercise करेंगे तो भविश्य में कभी भी आपके पेट के ओपर fat नहीं बढ़ेगा और जो fat है वो घटा चला जाएगा तो चलिए सबसे पहले टिप्स पर बात कर लेते हैं जैसे कि खाना पीना जो भी आप खारे वो matter करता है आप सब को पता है कि आपका पेट कितना बड़ा है कितना चोटा है बहुत सारे लोगों के आप पेट आपने पतले पतले देखे होगे जब कि ओर और ओर ठीक ठाक होते ह मतलब हो वो देख के घाना कोथे हैँ आपने कुछ लोगों को देख उगा होगा कि कुछ तो थोड़ा सबいう प्ते हो उठाएंगे तो यह तोसी बात तुक्ल सभी बात ऐसे चुली अच्छे के साओ गीृतु सáर मिलावट करते जा रहे खरते जाता है उर एक समय समय एक होने हैं, पैसे अधों कि आटा भात हैं आपते हouv दो कि का समय घाले हैं आझing अठाले हैं narigी दड़ते मेरिये देश्या, फोड़ते हैं, और चुल तो पत ऐसा आता है कि उस स्वाद के चक्कर में हम कई चीजे ऐसी मिला मिला के खाना शुरू कर देते जो कि हमारी बोड़ी के लिए बिल्कुल अच्छी नहीं होती, तो वो चीज बिल्कुल बंद कर दीजी, आपको क्या करना है, एक चीज हमेशा ज्यान रखनी है, कि जो चीजे आपने खाना बनाया, सब लोगों के लिए बनाया है, ठीक है आपने उसमें नमग में टेस्ट कि अच्छा है, खाने लाया के है, तो सब को अपने सर्व कर दिया, आपने भी उसके साथ बैटके खा लिया, ऐसे नहीं सोचना कि नहीं इसको और स्वाद बनाया जा, और स्वा ये सोब्स नहीं करते हैं, तो अब मुझे ये नहीं कहना चैना है मेरे मुघेंगा बनाया आघ काना है, घीरे है, टेमाटर है, जो सैलेड है, ऋ जादा से जादा खाना है ग्रीजी जादा फीना अ तो अब मुझे क्या फ्रिल होता हैं, जब भी कहीं पर लाल-нал टमाटर देखते हूं मेरे मूँ मे पानी आने लगते हैं वाओ लाल-ल टमाटर कितने टेस्टी होंगे खाने में और बाकियों से बहुट टेस्टी लगते हैं जब भी कहीं पर ग्रीन पते आप देखते हैं जैसे धनिया पता है तो मन करता है अभी से इसको ग्राइंट करके जूस बना के पिलू वाव कितना अच्छा लगता है इसको स्वाद इसके अंदर एक टमाटर राट कर लो खटा वो खटा और धनियेगा स्वाद वाव कितना आपके पेट के उपर बिल्कुल नहीं रहेगा बिल्कुल खत्म हो जाएगा अगर आप नेचुरल जो टेस्ट है उसको लेना सुरू करती है जैसे कि फ्रेस्ट खीरे आपने कहीं पर देके मन करता है खा जाओं जल्दी से कट करके तो वो चीज आपके अंदर होनी चाहिए तो जो ताजे-ताजे फल आपको दिख रहे हैं उनका स्वाध आपके मन में आना चाहिए कि ये मैं खा लूँ तो आप खाऊगे तब ही स्वाध आएगा तो वो चीज आप करना शुरू कर दो नमबर दो है आप खाना बंद कर दो पीना शुरू कर दो यानि कि जल्दी-ज तीसरा टिप्स है, जो कि बिल्कुल काम करेगा, वो यह है कि जो रात का आप खाना खाते हैं, उसके बाद एक तो आपको हलके से हलका खाना खाना, यानि ग्रीन सबजी खाने, कोई भी ग्रीन सबजी तोरी है, कुछ भी लोकी है, कुछ भी ग्रीन सबजी आपको खानी है, आल अशलिव पसे पहले को एक गिलास गरम पानी हो आदा गिलास ले शच्यवकर पिंगे जितने ही प्यास गरम पानी को लेना है इसmeric जितना आपक अच्छा लगता है इतना गरम पानी उसमें आप जो छोटी चमच होती है वो आदी चमच दालचीनी मिलाएंगे और वो अच्छी से घोल के आप पी जाएंगे कोई भी उसमें शूगर या जगरी पाउडर नहीं आड़ करना सिर्फ गर्म पानी में दालचीनी का पाउडर मिला के पीना वो जल्दे से जल्दी आपके fat को burn करने में help करेगा आपका जो खाना अदपचा रह जाता है उसको पचाने में help करेगा और इसके साथ ही अगर आपका खून गढ़ा हो चुका है उसमें fat की quantity है तो खून को पतला करदेगा ब्लड का सर्कुलेशन जितना अच्छा होगा, उतना ही फैट जल्दी गटेगा, अपके मेटाबोलिजंग को हाई करना शुरू कर देगा दालचीनी का पाउंडर, लेकिन जो लोग बहुत ज़्यादा कम जोर है, बीपी कम रहता है जिन लोगों का, तो वो लोग दालचीनी क अस्तमाल ना करें क्योंकि बीपी और ज़्यादा कम हो जाता है, लेकिन जो मोटे लोग है, जिनका पेट बढ़ा हुआ है, वो ले सकते हैं, सब लोग ले सकते हैं, आसी कोई बड़ी बात नहीं है कि, इस्पेशली मना किया जाता है इसको लेने से, तो चलिए बढ़ते हैं आपकी सोने से पहले तीन एक्सरसाइज कौन सी आपको करनी है, जो कि जल्दे से जल्दी आपके पेट को घटा सकें, तो चलिए देखते हैं, तो नमबर वन स्टेप है, आपको इस तरीके से बैठ जाना है, खाना खाए वे आपको एक से डेट घंटा हो चुका है, इस बात तो कितने स्टेप करने हैं, कम से कम टेंटन रेपिटेशन आपको करने हैं, इस तरीके से, और उसके बाद धीरे धीरे आप बढ़ाते चले जाएंगे, जैसे आपने तीन दिन किया, चार दिन किया, आपको अच्छे से हैबिट हो गई, करने से बोड़ी को आदत हो चुकी ह तो उसके बाद आप अपने रेपिटेशन बढ़ाते जाएंगे, तीन-तीन सेट, इसे 10-10 रेपिटेशन का आपका एक सेट हो गया, और इस तरीके से तीन-तीन सेट आपको करने हैं, आप बढ़ते हैं, नेक्स्ट स्टेप की तरफ, नेक्स्ट स्टेप में आपको क्या करना हाथों को ऐसे रखना है quatro अपनी जो लुबर बोड़िये, इसको उठा लेना है अपको ऐसे उसको अपिनी बोड़ी को रोटेट करना है और अपने पैरों को घुमाते रहनए है अपनी ऐडियों का सोपोर्ट लेकि आपकी एडियों कशितना पर में दो cig Cuando you'll be जल्दी घटेगा इस तरीके देखे लिए अब जो नेक्स्ट इगला स्टेप उसमें एक आपको इस तरीके से पिलो की जुरूत पड़ेगी पुछ नो आपके घर में उसको भी ले सकते हैं धीरे से आप लेट जाएंगे ऐसे आप अपनी लेग्स के नीचे इस तरीके से इसक पकड़े पकड़े इस तरीके से आपको पैरो को जमीन से लगाना है फिर उठाना है फिर जमीन से लगाना है आपके जो पंजे हैं आपके टोज उसको जमीन से टच करना है हातों को ऐसे ऊपर भी रख सकते हैं इस तरीके से ऐसे तो जब आप ऐसे टच करेंगे तो सबसे ज कम से कम 10 repetition, 10 repetition का एक set रहेगा, तो पहले दिन एक-एक set करना है, और फिर जब 3-4 दिन आपको हो जाते हैं, एक-एक set करते वे, फिर आप 2 set और 3 set इस तरीके से बढ़ाते जाएंगे, ऐसे, बहुत ही अच्छी exercise है, आपके पेट में जितना खाना पड़ा हुआ होगा, उसको ज जल्दी से जल्दी बार में होगा, ऐसे इसको अच्छी से पकड़ के रखना है, ऐसे, ऐसे, और नॉर्मली, अगर आपने अपना सब काम फिनिश कर लिया है, तो आप अराम से इसके बाद सू सकते हैं, और जैसे कि मैंने बताया, अगर आपने पहले पानी पी लिया ता, ग तो दस मिनाट रिलेक्स करके अक्सरसाइज करने के बाद आपको गरम पानी करिए, एक कब गरम पानी पी सकता है, एक गिलास ही नहीं पीना है, जितना आप कामन करें, उसमें दालचीनी अच्छी से मिला लिजे, और सिप सिप करके घूट-घूट करके पी लिजे, कोई नहीं कुछ नहीं मिलाना है, निमू भी नहीं मिलाना है, तो आप देखेंगे, कि आपका फैट बहुत जल्दी बर्न होगा, पेट कम होना सुरू हो जाएगा, जिसे पेट के उपर आफारा आ जाता है, कुछ लोगों गैस बन जाती है, कब्स की समस्या रहती है, वो सब ची जरूर बताना, वीडियो अगर पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना, अगर आप मेरे चैनल पर लेहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करना, मत भूलना, फिर मिलती रख्स वीडियो में, तब तक के लिए बाए, टेक्यार,